तो बेटा इसका जो जी पार्ट है, जी पार्ट में triangle X Y Z draw करनी है और इसमें जो पहले लाइन ड्रा करनी है वो एक्स वाई है और फिर एंगल एक्स सिक्सटी डिग्री है और एंगल जी नाइन्टी डिग्री है। तो आइए पहले इसमें हम एक्स वाई जो है वो सिक्स पॉइंट थ्री डिग्री ड्रा करते हैं। तो ये बेटा इसका फर्स्ट स्टेप हो गया कि एक्स वाई सिक्स पॉइंट थ्री सेंटीमीटर ये हमने ड्रा कर लिया। अब इसमें एंगल जो एक्स है वो सिक्सटी डिग्री है। तो अब हम एक्स के ऊपर, एक्स पॉइंट के ऊपर आर्क ड्रा करेंगे इस तरह से आर्क, ये आर्क ड्रा की। फिर जितनी कंपास खोली हुई है उसी को उतने खुले रहना, इस पॉइंट पर रख के इस आर्क के ऊपर एक लाइन ड्रा करेंगे तो ये हमारी सिक्सटी डिग्री का एंगल ड्रा हो जाएगा। यहाँ पे पहले पेंसिल को रख लें और फिर स्केल को साथ जोड़ दें। इसको जितना मर्जी आप लंबा खींच सकते हैं। अब देखें कि नेक्स्ट जिस तरह आप क्वेश्चन में देख रहे हैं कि क्वेश्चन के ऊपर एक एक्स एंगल दिया हुआ है, दूसरा जी एंगल दिया हुआ है। तो लेकिन आप जी एंगल की हमें पता नहीं कि कहाँ पे है। तो हमें पता है कि जो टोटल ट्रायंगल होती है, टोटल ट्रायंगल का जो सम ऑफ एंगल होता है वो वन एटी डिग्री होता है। वन एटी डिग्री, तो वन एटी में से सिक्सटी डिग्री का तो ये वाला एंगल हो गया। जो जी एंगल है वो कितना हो जाएगा, जो जी एंगल है वो उन्होंने दिया हुआ है नाइन्टी डिग्री माइनस नाइन्टी डिग्री। तो इस तरह से हमारे पास एंगल वाई आ जाएगा, यानी कि वन एटी में से जो दो एंगल दिए हुए हैं उन दोनों को माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा थर्टी डिग्री। तो एंगल वाई की वैल्यू आ गई थर्टी डिग्री। तो हम इसी तरह से एंगल वाई की वैल्यू निकालेंगे और एंगल, एंगल जो वाई है ये ड्रा कर लेंगे। तो अब हम वाई के ऊपर थर्टी डिग्री का एंगल ड्रा करेंगे। तो थ-, तो वाई के ऊपर आके हमने एक आर्क ड्रा करेंगे, ये आर्क ड्रा की। तो अब यहाँ पे रख के हमने जब एक आर्क लगाएंगे तो ये हो जाएगा सिक्सटी डिग्री का। सिक्सटी का अब हमने हाफ करना है, एक आर्क इधर लगाई और एक सिक्सटी पे रख के एक दूसरी आर्क लगाएंगे जो कि इसका बाइसेक्टर हो जाएगा। तो अब इसको हम स्केल के साथ ज्वाइन कर देते हैं इस पॉइंट की डायरेक्शन में। इस पॉइंट के साथ आप रख लें, पेन को रखें पॉइंट के ऊपर और फिर स्केल को आस्ता आस्ता साथ लें। तो ये बेटा ये हमारा ये थर्टी डिग्री का एंगल है यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये सिक्सटी डिग्री का एंगल है, और इस पॉइंट का नाम हो गया पॉइंट जी। तो बेटा इस तरह से ये आप इसने जो, जो, जो हमने काम किया इसके स्टेप्स भी आप लिख लेंगे और उम्मीद है कि आपको इसकी समझ आ गई होगी। ओके, अल्लाह हाफिज़।